Hello students, welcome back to your favorite channel Magnet Brains. I am Gauri Jadon, your economics educator. Students, Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। अगर मैं CBSE की बात करूँ तो किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सारे कोर्सेज आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। And we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस 6 से लेकर class 12 तक। साथ ही में आपको यहाँ पे E-Notes एंड E-books भी मिल जाएंगे, उसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमेशा गिवन रहती है, तो कभी भी जाके आप चेकआउट कर सकते हो। स्टूडेंट्स, हम सिर्फ CBSE नहीं डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी फॉलो करते हैं, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, दिल्ली बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या राजस्थान बोर्ड हो। तो सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलने वाली है स्टूडेंट्स। तो आपको जल्दी से आपको क्या करना है, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को, राइट। तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं ये बहुत ही रेलेवेंट टॉपिक आज की इकोनॉमी में, that is the concept of full employment and involuntary unemployment. देखो, एम्प्लॉयमेंट के बारे में अगर मैं बात करूँ तो सबको पता है what is the meaning of employment, what is the meaning of unemployment भी पता है, सिचुएशन क्या है ये भी पता है। तो किस तरीके से वो हमारा एक मैक्रो इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट है, इसको कैसे स्टडी करना है आज हमें वो पढ़ना है बस, ठीक है। चालू करें आज की क्लास फिर, चलो। तो स्टूडेंट्स, अगर मैं बात करती हूँ एम्प्लॉयमेंट की, I think आप लोगों ने पढ़ा है, अ, क्लास 9th में एक चैप्टर पढ़ा होगा पीपल एज रिसोर्स इकोनॉमिक्स में, where we you know talked about, या हमने बात करी थी कि what is the significance of people as resource. अगर आपके पास ज़्यादा लोग हैं, आपके पास पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो या तो वो आपकी असेट हो सकती है या तो वो हो सकती है आपकी liability. So you will have to choose कि जो आपके पास पॉपुलेशन है, जैसे कि इंडिया में हम, हम लोग तो भाई इसमें नंबर 1 है, पॉपुलेटेड कंट्री है, तो हमारे पास इतना सारा रिसोर्स है, ह्यूमन रिसोर्स। मैं ये बोलूँगी हमारे पास बहुत सारे लोग हैं, लोग बोलूँगी मैं, we have lot of people. अब उसमें से हमें देखना है कि कौन हमारे लिए एक्चुअली में ह्यूमन रिसोर्स है और कौन हमारे लिए लाइबिलिटी है, राइट। तो अगर मैं बात करती हूँ एम्प्लॉयमेंट की, why you are studying, why are you studying? एक तो ऑफकोर्स अपना ग्रोथ आपकी अच्छी हो, आपकी नॉलेज बढ़े, you want to make, you want to be a good individual, everything, ये ठीक है। लेकिन एक कॉन्सेप्ट ये भी है ना that you want to become successful in your career, you want to earn good money so that you can increase your standard of living, you can provide all the facilities to your parents and your well, your जो आपके closed ones हैं उनको। तो अगर आप इतना पढ़ाई लिखाई कर रहे हो, सब करने के बाद you are top of the class and everything, you are doing your best and you still are not able to get a job, so what kind of situation you will be in? So अगर हम बात करते हैं इंडिया में इतनी सारी पॉपुलेशन है, हम इसको यूथ कंट्री बोलते हैं, मतलब मैक्सिमम लोग कौन से हैं? यूथ हैं। अगर उनको जॉब नहीं मिलेगी so what will happen? Economy बढ़ेगी, घटेगी, क्या होगा? ये क्वेश्चन है जो आपको खुद से पूछना है और आपको करंट सिनेरियो को नोटिस करते हुए बताना है कि क्या सिचुएशन है। That even after spending so much money in education, है ना, हर एक चीज में courses, diploma, certification, everything, you are still not able to land a job.
So why this is happening? Is this even happening in India या मैं सुपरफिशियल कोई बात बता रही हूँ? आपको मुझे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताना है what are your thoughts on this. Clear? तो आज हम पढ़ने वाले students the concept of employment, जिसमें हम पढ़ेंगे कि भाई full employment क्या होता है and what is the meaning of involuntary unemployment. तो अगर मैं बात करती हूँ full employment, एम्प्लॉयमेंट मतलब कि भाई आपकी जॉब हो, आपको उसके बेसिस पे आपको सैलरी मिल रही है, आपका कोई बिजनेस या कुछ भी, आप एम्प्लॉयड हो, आप काम कर रहे हो। बेसिकली सिंपल हिंदी में बोलूँगी, आप काम कर रहे हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्प्लॉयमेंट। ऐसा नहीं कि घर के काम कर रहे हो तो तुम बोल रहे हो मैं तो एम्प्लॉयड हूँ, नहीं, of course you are getting paid for it, compensation आपको मिल रहा है तो वो एम्प्लॉयमेंट काउंट होगा। तो full employment, अगर मैं बात करती हूँ involuntary unemployment are the two concepts that are closely related but have different meanings. बहुत सिमिलर है लेकिन काफी अलग है इनका मीनिंग और काफी अलग है इनका पूरा सिनेरियो। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, full employment. Basically full employment मतलब कि सब एम्प्लॉयड है, तुम एम्प्लॉयड हो, तुम एम्प्लॉयड हो, सब एम्प्लॉयड हो, सब काम कर रहे हैं, सब बढ़िया काम कर रहे हैं, everyone is happy. So full employment refers to a situation when all or nearby all individuals, यानी मोस्ट ऑफ द इंडिविजुअल्स मैं बात करती हूँ, who are willing to work, सबसे पहले तो willing to work and able to work are and at the prevailing wages rate are employed. मतलब अगर आप हम बोल सकते हैं एम्प्लॉयमेंट, अगर मैं वही बोलूंगी full employment तभी हो, पहला तो क्या हो, सबसे पहले क्या कंडीशन है कि जहां पे सब एम्प्लॉयड हो या ऑलमोस्ट सब एम्प्लॉयड हो, पहला चीज। सेकंड क्या है, आप काम करना चाह रहे हो, you are willing to work. Third क्या है, you are able to work. ना करने का तो बहुत कुछ मन होता है लेकिन कर पा रहे हो कि नहीं कर, ये भी तो सिचुएशन है ना। आपको चाहिए भैया हमें तो भैया 1 लाख रुपीस पर मंथ हमें चाहिए सैलरी, काम आपको 10,000 का भी नहीं आता, फिर, फिर क्या होगा? तो सबसे पहले तो होना चाहिए कि विलिंगनेस, कि हाँ आप काम करना चाह रहे हो, आपका मन है कि आप काम करना चाह रहे हो, और फिर ये भी कि आपको काम करना आना भी चाहिए, है ना। आपको भले ही कुछ नहीं आता, आप बोल रहे हो कि मुझे कितनी भी सैलरी चाहिए, तो दैट इज नॉट पॉसिबल ना, फिर तो बेवकूफ़ी हुई है। आपको अपनी स्किल्स भी देखनी पड़ेंगी। ऐसा नहीं कि बस आप चले गए किसी भी कंपनी में कि भैया मेरा तो काम करने का मन है, आप मुझे दो भैया बढ़िया 50,000 दो पर मंथ, तभी मैं काम करूंगी। You should have a skill for it, right? So that is why सबसे पहले सिचुएशन क्या है हमारे पास, जहां पे या तो सब एम्प्लॉयड हो यहाँ पे या अधिकतर लोग एम्प्लॉयड हो। फिर क्या कंडीशन है कि आपका काम करने का मन होना चाहिए, और फिर ये है कि भैया आपको काम करना आना भी चाहिए, एबल टू वर्क। अब able to work at a prevailing wages rate, यानी जितनी वो सैलरी देना चाह रहे हो उस पर आप काम करना चाह रहे हो। वो भी एक चीज है कि कई बार होता है ना कि आपको सब आता है, आप किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हो लेकिन सामने वाला आपको उतना ऑफर नहीं कर रहा है, तो आप मना कर देते हो कि नहीं मेरी क्वालिफिकेशन इससे ज़्यादा है, मैं इस चीज़ पे काम नहीं कर पाऊंगी। तो क्या होता है कि आपको बहुत सारी चीज़ों पे एग्री करना है। सबसे पहले तो कि सबको काम यहाँ पे करने का मन होना चाहिए, आपको काम आना चाहिए, और आप चाहते हो कि जो मुझे सैलरी मिल रही है उस पर मैं काम करूं, that is prevailing wages rates are employed. तो अगर ये सारी सिचुएशन आप इसमें एग्री करते हो, फिट बैठ रहे हो, तो फुल्ली एम्प्लॉयड हो। तो इसका मतलब होता है कि जहां पे all the individuals who are willing to work, able to work at a prevailing wages rate, get employment and are working, हम उसको क्या बोल सकते हैं? Full employment. ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है? However involuntary, what is the meaning of voluntary? खुद से, खुद से आप Unemployment. एक हमारे पास वॉलंटरी Unemployment भी होता है। कुछ लोग होते हैं उनको काम में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, नहीं करना हमें काम, फैमिली वाले करेंगे, फैमिली वाले हमारा खर्चा उठाएंगे, हमें अपने पर बिल्कुल इंडिपेंडेंट बनना ही नहीं है। तो ये कौन से लोग हैं? वॉलंटियर अनएम्प्लॉयड, इनको काम ही नहीं करना, मन ही नहीं है, नहीं करना, क्यों करें, है तो सही हमारे पेरेंट्स ने तो कमा के रखा है, that is more than enough for us. तो ये क्या हो जाता है हमारे लिए? वॉलंटरी Unemployment, वो खुद से ही नहीं चाहते काम करना। फिर हमारे पास क्या होता है? इनवॉलंटरी। इनवॉलंटरी मतलब कि आप नहीं चाहते हो ऐसा, लेकिन फिर भी हो रहा है, है ना। तो involuntary unemployment का इसका मतलब ये होता है students, which is the current scenario occurs when individuals who are willing to work, ऐसे लोग जो काम करना चाह रहे हैं लेकिन are able to and able to work, पहले तो उनको काम करने का मन है और उनको काम आना भी चाहिए, ये दोनों सिचुएशन फुलफिल उनने कर दी है, ठीक है, लेकिन वो कोई भी ऐसी सूटेबल एम्प्लॉयमेंट या जॉब अपने लिए फाइंड ही नहीं कर पा रहे हैं, कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं है, लेकिन वो रोज जा रहे हैं। आपने देखा होगा अ लॉट ऑफ पीपल, आपने देखा होगा ओपन कैंपस में जा रहे हैं, कैंपस ड्राइव में जा रहे हैं, अपने कॉलेज से जा रहे हैं, दूसरे कॉलेज से जा रहे हैं। क्यों? बिकॉज वो काम करना चाह रहे हैं, उनको काम भी आ रहा है। कुछ बच्चे उनको काम नहीं आता। ये भी बहुत बड़ा एक फैक्टर हो गया एजुकेशन सिस्टम में कि दैट डिग्रीज वगैरह doesn't prove that you are skillful. आप सौ डिग्री कर लो, आपको काम नहीं आता, आपको कोई नहीं रखेगा। अगर आपके पास सिर्फ एक डिग्री है, आप काम कर रहे हो, अच्छे से सीखना आप चाह रहे हो, you are a quick learner, you want to learn, you want to grow, of course आपको डेफिनेटली जॉब से मिलेगी, आप अपने लाइफ में भी आगे जाओगे। लेकिन अगर आप अपने कंफर्ट जोन में रहोगे तो आपको कुछ नहीं मिलना, ठीक है, फिर तो किस्मत का खेल है सब। सो, यहाँ पे हमें ये समझना है स्टूडेंट्स, involuntary unemployment का क्या मतलब है कि आप काम करना चाह रहे हो, आपको वो काम आता भी है, लेकिन आपको जॉब नहीं मिल पा रही, अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल पा रही। यही तो रीजन है। क्या होता है जब हम लोग शुरू शुरू में तो कोशिश करते हैं कि यार हमें तो बेस्ट करना है, हमें इसी जगह काम करना है, फिर आपको लगता है कि नहीं यार कहीं अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो then you settle for less. आप वहाँ पे भी काम कर ले तो जहाँ पे आपको लगता है कि ठीक है यार दो पैसे आ रहे हैं, काम बिल्कुल ही कुछ नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, कम में कर लेते हैं, धीरे धीरे बढ़ जाएगी सैलरी। और इवेंचुअली हर एक यूथ के साथ हो रहा है इंडिया में, most of the youth. Of course some people जो हैं जिन्हें मेहनत करी है, जो स्किलफुल हैं, दे आर डूइंग गुड, लेकिन most of the youth is struggling to get a job. कि इतना उन्होंने खर्चा कर लिया एजुकेशन में, उसके बाद उनको जो जॉब मिल रही है उससे वो खुश नहीं है। क्यों? बिकॉज उन्होंने नाम के लिए इतनी बड़ी बड़ी डिग्री ले ली है, काम उन्हें आ नहीं रहा है। या कई बार ऐसा होता है कि आपको काम भी आता है लेकिन अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही, तो क्या होता है हमारे पास? Involuntary unemployment. Clear? Quickly take a screenshot of it जल्दी से।
ये वाला पूरा टॉपिक ही रियलिटी बेस्ड है, इसमें कुछ समझने का नहीं है। This is all about reality, what is actually happening in India. So full employment मतलब कि आप काम करना चाह रहे हो, आपको काम करना आता भी है और आपको सही रेट्स भी मिल रहे हैं, आपको वेजेस मिल रहे हैं उसके लिए, तो आप बोल रहे हो कि हाँ ठीक है, बढ़िया है, हम करेंगे काम। और involuntary unemployment क्या होता है कि आप लोग कंटिन्यूसली सीख कर रहे हो जॉब को कि कोई जॉब मिल जाए, कोई जॉब मिल जाए। आपने सोचा कि नहीं यार कम से कम फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ की जॉब होनी चाहिए, आपको काम भी आता है, आपके पास डिग्रीज भी, आपके पास सब है, और फिर भी आपको जॉब नहीं मिल रही है, तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, involuntary unemployment. ठीक है, तो जैसे कि आप देख सकते हो types of unemployment under full employment. अब क्या होता है, एक होता है types of unemployment under full employment. आपने तो बोला मैम full employment मतलब कि आप लोग को सब आता है, आपको काम भी आता है, आपको सैलरी भी मिल रही है और आपको सब बढ़िया चल रहा है। और एक आपने बताया involuntary unemployment, यानी आप चाहते हो काम करना लेकिन फिर भी आपको काम नहीं मिल रहा है। अब इसके अंदर भी ना दो तरीके होते हैं हमारे पास, ठीक है, full employment के अंदर भी दो तरीके होते हैं, लेकिन उससे पहले स्टूडेंट्स full employment क्या होता है? It is a situation in which all those people who are willing and able to work at an existing wage rate without any undue difficulty get work. आप काम करना चाहते हो, आपको काम करना भी आता है, आप सैलरी से भी खुश हो और आपने बोला कि ठीक है डन कर लो, मैं काम करूंगा, तो ये क्या हो जाता है, मेरे पास full employment की सिचुएशन हो जाती है। वहीं पे इन जनरल हम क्या बोल सकते हैं, the term full employment means that there is no unemployment in an economy, that is everyone gets a job. सब काम कर रहे हैं, सबके पास कुछ ना कुछ काम करने के लिए है, उनके पास जॉब है। So in simple terms, full employment means that the demand for labour in an economy is equal to its supply. कि अगर मुझे दो लोग की जरूरत है काम करने के लिए, तो हाँ दो लोग हैं मेरे पास काम करने के लिए, तो मेरी डिमांड और सप्लाई सेम है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मार्केट सिचुएशन, जहाँ पे full employment है, जितनी जॉब्स मार्केट में अवेलेबल है सब उसमें काम कर रहे हैं, सबको जॉब्स मिल गए, all the people who are working उनके पास जॉब है full employment के अंदर। क्लियर? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Done? Clear? Okay. So, but in macroeconomics, even during full employment, some types of unemployment can exist. अभी तो आपने बोला मैम full employment में सब मतलब सब एम्प्लॉयड हैं, फिर ये कहाँ से आ गया? अब समझना है बात को कि रियलिटी क्या होती है इकोनॉमी में। So it means that full employment does not result in zero unemployment. Full employment का मतलब ये नहीं कह रही कि सबके पास जॉब है, फिर भी कोई ना कोई बेरोजगार तो रह ही जाना है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, it means that full employment does not guarantees zero unemployment, और we can not say that कि पूरा का पूरा परसेंट हंड्रेड परसेंट लोग एम्प्लॉयड है, हम ये बोल ही नहीं सकते। So that is why the two types of unemployment under full employment are, हम ये बोल सकते हैं, सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, फ्रिक्शनल, जैसे कि यहाँ पे लिखा था यस, एक हमारे पास होता है फ्रिक्शनल और एक हमारे पास होता है स्ट्रक्चरल Unemployment। ये किसके अंदर आ रहा है? full employment के अंदर। याद रखना, कई बार क्या होता है, क्वेश्चन आता है, अब देखो इसके सेंटेंस में क्या लिखा है, full employment, तो आप सोच रहे हो कि इसका पार्ट हो ही नहीं सकता, तो सब लोग इसमें लिख देते हैं क्योंकि इसमें Unemployment लिखा है, इसमें भी Unemployment लिखा है और उसमें भी अनएम्प्लॉयड लिखा है, तो मतलब इसी का पार्ट होगा। नहीं, CBSE को भी पता है कि बच्चे यहीं पे एक तरीके से मात खाएँगे तो वो यही दे देते हैं। सो दैट इज वाई हमें समझना है स्टूडेंट्स यहाँ पे कि full employment के अंदर ही दोनों चीजें आती हैं। कौन कौन सी? Frictional and structural unemployment. Clear? आगे बढ़े, पढ़ लें इनके बारे में। चलो, यस, तो frictional unemployment का मतलब होता है temporary unemployment which exists during the time period when a worker leaves one job and joins another job. कई बार होता है ना कि आप नोटिस पीरियड देते हो या आप दूसरी जॉब ढूँढने जा रहे हो या आपको एक टाइम फ्रेम मिला है कि आपने ये जॉब छोड़ी और उसके अंदर फिर आप दूसरी जॉब ढूंढना शुरू करते हो। कई बार होता है ना जॉब में तो दिक्कत बड़ी क्या होती है, स्विच करना इतना मुश्किल क्यों होता है? क्यों? बिकॉज आप दिन भर काम में फंसे रहते हो, कब 24 घंटे पता निकल जाते पता नहीं चलता। फिर आप सोचते हो कि कब अप्लाई करो, अप्लाई करना भी तो जाना पड़ेगा ना, कंपनी से मिलना पड़ेगा, आपको मौका ही नहीं मिलता। अगर आपने ईमेल ही भेज दिया तो आपके पास कोई इंटरव्यू का कॉल आया तो आपको कई बार मिस हो जाता है या कभी आप जाके आप अटेंड नहीं कर पाते, तो बड़ा मुश्किल होता है स्विच करना, इतना आसान नहीं रहता। तो जब हम बात करते हैं frictional unemployment, कौन सा Unemployment है कि जब किसी के पास जॉब क्यों नहीं है, बिकॉज उसने जस्ट अभी कोई जॉब छोड़ी है और दूसरी जॉब की तरफ ढूँढने जा रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, frictional, for a fraction of time. जब मैं बोल सकती हूँ कि आप अनएम्प्लॉयड हो। So such type of unemployment arise because of the labor market imperfections like lack of perfect mobility from the side of workers and the lack of market information among the workers regarding job availability. कई बार होता है कि लोगों को पता ही नहीं रहता कि भाई उस कंपनी में वैकेंसी निकली है, तो उसकी वजह से भी नहीं जा पाते। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, जॉब को आप एक तरीके से छोड़ के दूसरी जॉब को जब ढूँढने जा रहे हो, उसके बीच का जो टाइम फ्रेम रहता है जब आप अनएम्प्लॉयड रहते हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, frictional unemployment. Clear? Quickly take a screenshot of it. Done? समझ आ रहा है? Okay. So beside these, frictional unemployment may exist because of the introduction of new machines, breakdown of a plant or a nationalization या प्रोडक्शन प्रोसेस. तो क्या होता है, कई बार frictional unemployment इसलिए भी होती है कि कई बार मशीन ढंग से काम नहीं कर रही, या स्ट्राइक्स हो गए, या थोड़े दिन के लिए फंक्शनिंग बंद हो गई, या न्यू मशीन्स आ गई, है ना, नया तरीका आ गया काम करने का, तो इसलिए आपके पास जॉब नहीं है। तो ये क्या हो जाता है, ये रीजंस है किसके लिए, frictional unemployment के लिए। फिर हमारे पास क्या आता है, structural unemployment. Structural means something which is very systematic को स्ट्रक्चर बोल सकते हैं, So that is why structural unemployment is a type of unemployment in which people remain unemployed because of the mismatch between the unemployed people and the demand for the workers of a particular type. अब देखो हमने क्या किया है, हमने किया है भैया आईटी में डिप्लोमा। अब बैठो हुए कंप्यूटर वाली जॉब आए, कल कंप्यूटर वाली जॉब आए, अब वो मांग रहे हैं भैया लेबर्स जो उनके लिए मजदूरी कर दें। अब आपका क्या हो रहा है कि काम तो दोनों ही है, काम में कोई दिक्कत नहीं, हर एक काम, कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं है, सारे काम की रिस्पेक्ट है। अब आपने डिग्री कर रखी है आईटी की, अब कहाँ से तुम ईंट उठा लोगे, नौकरी तो उसी की मिल रही है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया, एक तरीके से मिसमैच हो गया। मतलब हमें नौकरी तो वो भी नौकरी हम बोलते हैं ना, जैसे कि इसका बहुत अच्छा मुझे एग्जाम्पल आया बैटर सिस्टम में, lack of double coincidence of want, same यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, lack of double coincidence of want, कि जो नौकरी मुझे चाहिए और जो नौकरी आप ऑफर कर रहे हो दोनों में बड़ा डिफरेंस है। तो यहाँ पे क्या हो गया, मिसमैच हो गया है between the unemployed people and the demand for the workers of a particular type. In simple terms, structural unemployment is associated with the structural changes in economy. ठीक है, मतलब आप जो इकोनॉमी में डिमांड चल रही है, अब मैं सपोज जैसे कि if I am a teacher, अगर मार्केट में चल रही है सॉफ्टवेयर इंजीनियर की डिमांड, तो मैं अप्लाई थोड़ी ना करूंगी, भले ही वैकेंसी निकली हुई है मैं अप्लाई नहीं कर सकती, मुझे नहीं आता सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वाला काम, मैं टीचर हूँ, मुझे पढ़ाना आता है, तो कोई पढ़ाने वाली जॉब हो तो आप मुझे बताओ, लेकिन मैं स्ट्रक्चरल जॉब कैसे कर पाऊंगी, ये तो बिल्कुल अलग सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की। तो ये क्या होगा, एक तरीके से स्ट्रक्चरल Unemployment का काम करेगा कि आपको वो काम मिल नहीं मिल रहा जो आपको आता है। ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, structural unemployment. Clear? Quickly take a screenshot of it, जल्दी से जल्दी से लेना है स्क्रीनशॉट। देखो ये सारी चीजों के अगर आपने नोट्स नहीं बनाया ना तो कोई मतलब नहीं है। ये सारी छोटी छोटी चीजें ना, इसके तो दो दो तीन तीन लाइन में नोट्स बनाओ, खत्म करो, सिंपल। ठीक है। So for example, because of advancement in technology, workers who do not have enough knowledge to work on advanced technological machines or equipments will be unemployed until they take some training course. तो कई बार जैसे कि होता है, अब जैसे कि if I am an account person, मुझे टैली वगैरह नहीं आता या मुझे कोई नया सॉफ्टवेयर चलाना नहीं आता, तो मुझे पहले वो सीखना पड़ेगा, फिर मैं वापस काम ढूंढना शुरू कर पाऊंगी, क्योंकि मुझे वो स्किल आती ही नहीं है भैया जो वो स्किल मांग रहे हैं। डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स हो ही नहीं पा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक तरीके से स्ट्रक्चर हमारे पास Unemployment हो जाएगी, right. So the presence of frictional unemployment and structural unemployment in economy is termed as the natural rate of unemployment. तो what is the difference between frictional, जब आप एक जॉब से दूसरी जॉब की तरफ बढ़ रहे हो, और स्ट्रक्चरल का मतलब कि आपको आता कुछ और है, मार्केट में डिमांड कुछ और है। ये हो रहा है हमारे साथ, कोर्स हम कुछ और करके बैठे, नौकरी किसी और चीज की निकल रही है। तो ये क्या हो गया स्टूडेंट्स, हमारे लिए एक तरीके से नेचुरल रेट ऑफ Unemployment हो गया। फाइन, समझ आया? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब नोट्स बनाने हैं सभी को अपने, नोट्स नहीं बनाओगे ना तो कुछ समझ नहीं आना। Notes are very crucial for you, you have to remember this. Clear?
आगे बढ़ लें कि नहीं बढ़े? बढ़ना ही पड़ेगा आगे, कोई ऑप्शन थोड़ी है। चलो फिर, The workers mentioned in full employment consist only labor force, that is the working population and not the total population. हाँ, तुम सोच रहे हो मैम हमारा छोटा भैया जो है वो अनएम्प्लॉयड है, वो नहीं काउंट हो रहा है। वर्किंग, ठीक है, जो काम कर सकते हैं उन्हीं की पॉपुलेशन को कंसर्न लिया है। छोटा सा बच्चा जो अभी आया उसको थोड़ी ना बोलेंगे हम, ठीक है। So the working population, not the total population. The labour force is that part of the population which mentally and physically is fit to work and able and willing to do work and does not consist of children and old person. तो हम इसमें बिल्कुल भी सीनियर सिटीजन को नहीं ले रहे, बच्चों को नहीं ले रहे, मतलब आपका वो एज है जहाँ पे आपको काम करना चाहिए, वो वाले सिचुएशन को ही हम पॉपुलेशन में कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं तुम बोलो छोटा भैया हमारा काम नहीं करता, हमारा अभी अभी जो छोटी सी बहन आई है वो ज-, नहीं कर रही काम, वो भी तो अनएम्प्लॉयड है मैम, ऐसे सवाल नहीं करने, ठीक है। थोड़ा इंटेलेक्चुअल कॉमन सेंस लगाना है, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो इसका, कोई भरोसा नहीं है, हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं महान, वो ऐसे एग्जाम्पल्स भी देंगे फॉर फन। डन, क्लियर, समझ आया? तो यही था भैया, थोड़ा सी छोटी सी चीज समझनी है कहीं बेरोजगारी के कौन कौन से हमारे पास टाइप्स हैं। अब हमारे पास आता है students involuntary unemployment. So it is a type of unemployment in which all those people who are willing and able to get work at an existing wage rate do not get work. Involuntary मतलब आप चाहते हो आपको काम चाहिए, आप ढूंढ रहे हो आपको काम चाहिए, लेकिन क्या है वो मिल ही नहीं रहा वो काम जो आपको आता है या आप करना चाहते हो। तो क्या हो रहा है स्टूडेंट्स यहाँ पे, या तो आपको काम मिल रहा है तो आपको उतने पैसे नहीं मिल रहे उस चीज़ के लिए, बिकॉज आपने इतना पढ़ाई में इन्वेस्ट किया है, तो आप चाहते हो कि अब मैं शुरुआत कर रहा हूँ तो मुझे ढंग की जॉब तो मिले। सो involuntary unemployment कौन सी होती है students, in which all those people who are willing and able to work at existing wage rate do not get work. अब इसका एग्जाम्पल देती हूँ। सपोज कोई एक पर्सन है ए नाम का, उसको काम करना है बैंक में, ठीक है, प्राइवेट बैंक में उसको काम करना है। उसने बोला कि मुझे मिनिमम सैलरी क्या चाहिए, मुझे मिनिमम सैलरी चल रही है थर्टी थाउजेंड, ठीक है, और मुझे बेसिक कंप्यूटर, इंग्लिश, हिंदी और मैथमेटिकल रीजनिंग और ये सारी चीज़ें मुझे आती हैं अच्छे से। लेकिन फिर भी उसको ये जो उसका ऑफर उसने रखा है कि मैं एक इंसान हूँ जिसको लॉजिकल रीजनिंग भी आती है, मैथमेटिकल रीजनिंग भी आती है, इंग्लिश भी आती है, हिंदी भी आती है, बैंक में मैं काम करना चाहता हूँ, तीस हज़ार मेरी एक्सपेक्टेशन है पर मंथ, लेकिन फिर भी उसको जॉब नहीं मिल रही है। तो सिचुएशन क्या हो गया मेरे पास, involuntary unemployment. So in simple terms, under involuntary unemployment, people are unemployed against their wishes or under some compulsion. ठीक है। Beside, while determining the total unemployment of an economy, only involuntary unemployment is considered. ठीक है, तो याद रखना जब भी हम डिटरमाइन करते हैं ना इकोनॉमी में कि कितना अनएम्प्लॉयमेंट है, तो हमेशा किसको कंसीडर करते हैं हम लोग, only involuntary unemployment is considered.
इसी को लेते हैं हम लोग, फ्रिक्शनल और स्ट्रक्चर को नहीं लेते, हम किसमें लेते हैं? इनवॉलेंट्री। आप काम करना चाहते हो, आपको काम करना आता भी है, लेकिन जिस वेजेस पे आप काम करना चाह रहे हो आपको वो नहीं मिल रहा है, तो क्या हो जाता है हमारे पास? Involuntary unemployment. क्लियर? समझ आया? ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। डन कि नहीं हुआ? डन हो ही जाना चाहिए, डन। ओके चलो। सो वॉलेंटरी unemployment, voluntary unemployment का मतलब क्या होता है? It is a type of unemployment in which even though a person is physically mentally fit, ठीक है, is unemployed because of his unwillingness to do a work at a existing wage rate. एक होता है कि आप तैयार हो, ठीक है, कि थर्टी थाउजेंड का भी अगर मुझे मिलेगा तो मैं काम करने को रेडी हूँ, लेकिन आपको अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही। और एक होता है आपको मिल रही है अपॉर्चुनिटी लेकिन आप खुद काम करना नहीं चाहते हो, आपको वेले रहने में मजा आ रहा है, आपको बेरोजगारी वाला टैग अच्छा लग रहा है, मस्त सोफे पे बैठो, रील्स देखते रहो, यही पूरा दिन हमारा काम है, वी आर एंजॉइंग इट। तो ये क्या हो जाता है हमारे पास? वॉलंटरी Unemployment. आप खुद से काम करना ही नहीं चाहते हो, मन ही नहीं है, मुझे काम ही नहीं करना, मस्त जिंदगी है, रील्स देखो, बढ़िया खाओ पियो ऐश करो, यू ओनली लिव वंस वाला हमारा ये फैक्टर चलता है लाइफ में। तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास? आपने खुद से चुना है, voluntary, you have decided to be unemployed, ठीक है। So while determining the total unemployment of an economy, voluntary unemployment को हम कंसीडर नहीं कर रहे, क्योंकि ये लोग तो आने ही नहीं चाहिए भाई बेरोजगार में, इन्होंने तो खुद ही सोचा हमें कुछ नहीं करना है। बेरोजगारी किसको बोलेंगे? जो भाई काम करना चाह रहा है लेकिन फिर भी उसको काम नहीं मिल रहा है। ये लोग कौन से लोग हैं, इनको तो कुछ काम ही नहीं करना है, they are happy like that. तो ये वॉलंटरी Unemployment है। क्लियर? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो। डन। तो भाई मुझे नहीं लगता कि इस कैटेगरी में कोई बच्चा हमारा आना चाहिए। इतनी मेहनत से पढ़ाई लिखाई कर रहे हो, अपने नाम अपना कमा रहे हो, आपको यही है भैया फंडा। This is your 12th standard, after this you have to work on becoming independent. तो ये वॉलेंट्री Unemployment में तो कोई नहीं आना चाहिए, और ना ही इनवॉलेंट्री में आओ। तो मैं तो सच बताऊं, मैं तो चाहती हूँ full employment वाली कैटेगरी में आओ सब। You achieve your goals, you achieve all your wishes and make your parents proud. That's my only wish for you all, because your parents are investing such huge amount, है ना। सिर्फ पैसे की बात नहीं, इमोशंस हो गया, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, आपको इतना केयर कर रहे हैं, इतना तो वो डिजर्व करते हैं ना कि उनके बच्चे बहुत अच्छे से आगे बढ़े। सो आपको मेहनत करनी है बस। मेहनत रील्स देखने में भी लगती है, ऐसा नहीं है उसमें मेहनत लगती है भैया, आंखें हमारी सूज जाती हैं, दिमाग हमारा बंद हो जाता है, हम बस पड़े हुए हैं, मेहनत तो उसमें भी लग रही है।
उसमें भी लग रही है। तो मेहनत आप अच्छी जगह कर लोगे तो रिजल्ट आ जाएगा, वो बेटर रहेगा ना, ना कि सिर्फ अपनी आंखें खराब कर रहे हो। आंखें खराब कर लोगे फिर चश्मा लगेगा, उस चश्मे के पैसे मम्मी पापा देंगे, फिर क्या फायदा, ठीक है। So that is why students आपको याद रखना है कि आपको ऑफकोर्स मैं ये नहीं कह रही कि अगर अब टीवी देखने से ही आंखें खराब होती है, मैं वो बिल्कुल नहीं कह रही हूँ, लेकिन I am just giving an example that अपने पेरेंट्स का और आपको चीजें बढ़ानी नहीं है। अब आपका टाइम आ चुका है, you are grown up students, class 12th में आप हैं, within few months you will get pass, you will go to your dream college, your life will change. But you have to make sure the goal of making your parents proud at each point of your life should not change, right? So that is why किसी को भी voluntary unemployment में तो किसी को नहीं आना और involuntary में ही मत आना, full employment वाली कैटेगरी में हमें आना है। तो उसके लिए मेहनत करनी है, अच्छे से बोर्ड्स में हमें जाएंगे, अच्छा कॉलेज चुनोगे तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। ये ना, ये बिल्कुल धोखे मत रहना कि एक बार वो कॉलेज चलेगा ना तो लाइफ सेट है, वो वाले कॉलेज चले गए तो लाइफ सेट है, कभी भी लाइफ सेट नहीं होती है। आपको खुद अपनी लाइफ बनानी है, आप जितना मेहनत करते चले जाओगे उतने आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। आपको अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करना आना चाहिए, right? It doesn't matter where you go. अगर हमने देखा है कि किसी इंसान ने कोई अच्छे कॉलेज नहीं भी गए, still they have done wonders because they wanted to do. So of course अगर आप अच्छा पढ़ोगे आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा, आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, अपॉर्चुनिटीज को अगर आपने सही टाइम पे ग्रैब कर लिया so of course you will go way ahead in your life. So that is why students किसी को भी इस कैटेगरी में नहीं आना है। Done. So this was all about this video students, जहां पे हमने पूरे कॉन्सेप्ट्स पढ़े कि what is the meaning of unemployment, और मैंने आपको यही बताया कि आपको कौन सी कैटेगरी में नहीं आना है। तो स्टूडेंट्स अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो जल्दी से आपको मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है that how was the session, क्या आपके डाउट्स क्लियर हो गए या और भी कोई डाउट हो तो you can let me in the comment section. अगर अच्छा लग रहा है तो जल्दी से आपको लाइक और कमेंट करना, शेयर भी करना अपने फ्रेंड्स के साथ, बिकॉज Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है ना, this is going to be your one stop solution for everything. Because अगर मैं बात करूँ CBSE की तो किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सारे कोर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। And we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लास 6 से लेकर class 12 तक। साथ ही में आपको यहाँ पे E-Notes एंड E-बुक्स ही मिल जाएंगे, उसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमेशा गिवन रहती है। हम सिर्फ CBSE नहीं, डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी फॉलो करते हैं, चाहे वो दिल्ली बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो या राजस्थान बोर्ड हो। साथ ही में आपको वैदिक maths, crash course and spoken English का भी कोर्स मिल जाएगा students. And one more thing आपको याद रखना है कि हमें सिर्फ यूट्यूब पे नहीं, हमें डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स पे भी आपको फॉलो करना है, चाहे वो फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, एवरीवेयर, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट आपका कोई भी इंपॉर्टेंट यू नो नोटिफिकेशन, अपडेट कुछ भी मिस ना हो, because this is your 12th standard. So keep learning, be motivated, be consistent students. कोई भी डाउट हो you can let me know. Bye bye, see you in the next video. Thank you for watching.